Needle change करने के लिए या फिर लगाने के लिए सबसे पहले आपको इस पैर को निकालना है। पैर को निकालने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इस नीडल को अगर मान लीजिए आपका नीडल बार जो है ये नीचे है तो इसको ऊपर उठाएंगे। ऊपर उठाने के लिए देखिए यहाँ पे इस चक्के को घुमाना है और घुमा के यहाँ से ये देखिए नीडल बार को ऊपर उठाना है, इसको ऊपर कर लेंगे, ठीक है। ऊपर करने के बाद फिर आपको इस पैर को निकालना है। पैर को निकालने के लिए ये देखिए यहाँ टॉप पे यहाँ पे ऑप्शन दिया रहता है, ठीक है। इसको ऐसे ऊपर प्रेस करेंगे ऐसे, यहाँ पे देखिए ये वाला पार्ट जो है इस पैर को ऐसे पकड़ के रखता है। जब हम इसको ऊपर की तरह ऐसे प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पे ये छोड़ देगा। किसी किसी मशीनों में दोस्तों जो ये वाला पार्ट है यहाँ साइड में होता है या फिर ऐसे उठाने वाला नहीं होता है, ऐसे दबाने वाला होता है। तो जैसा भी हो आप देख लें, इस मशीन में इसको ऐसे उठाने वाला है तो इसको ऐसे उठा के फिर हम इस पैर को देखिए यहाँ पे इस पैर को ऐसे निकाल लेंगे। अभी हमारा पैर निकल गया है। अब हम आराम से सुई को चेंज कर सकते हैं। नीडल को चेंज करने के लिए सबसे पहले हमें नीडल को खोल के निकालना है। नीडल को निकालने के लिए ये देखिए इस वाले नीडल का यहाँ पे पेच दिया हुआ है और इस वाले नीडल का ये देखिए यहाँ पे दिया हुआ है। दोनों नीडल का ये दोनों पेच दिया हुआ है। इस पेच को खोलने के लिए दोस्तों आपको एल की का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये देखिए जो फोटो में दिखाई दे रहा है इसे हम एल की कहते हैं। अगर आपके पास एल की नहीं है तो आप एल की जगह ये देखिए जो कटर होता है, ये वाले कटर धागा काटने वाली, इस कटर से भी आप खोल सकते हो। ये देखिए मैं खोल के दिखा रहा हूँ। देखिए दोनों, देखिए इस कटर के दोनों मुंह को, दोनों हिस्से को ऐसे कर लेना है और इसके अंदर ऐसे लगा देना है और ऐसे लगा के फिर आपको खोलना है। दोनों पेज को एक एक करके हल्का सा लूज कर लेना है ताकि हमारी सुई निकल जाए। एक बात का ध्यान रखें, इस पेज को लूज करते हुए ज़्यादा लूज ना करें, नहीं तो ये पेज निकल के गिर सकता है। इसको अंदर ही रहने देना है, ठीक है। हल्का सा बस लूज करना है। लूज करने के बाद फिर आपको इस नीडल को ऐसे आराम से निकाल लेना है। ये देखिए अब नीडल लगाते समय आपको एक चीज़ का ध्यान देना है। ये देखिए नीडल में दो हिस्से होते हैं, एक तरफ नीडल बिल्कुल प्लेन होती है और दूसरा तरफ नीडल में हल्का सा गड्ढा सा बना हुआ होता है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है। नीडल में जो गड्ढे वाला हिस्सा है इसको आपको फ्रंट की तरफ रखना है, आगे की तरफ, और जो प्लेन वाला हिस्सा है इसको आपको पीछे की तरफ रखना है, ठीक है। देखिए ऐसे ये जो हमारा प्लेन वाला हिस्सा है इसको हम पीछे की तरफ कर लेंगे और जो नीडल में गड्ढे वाला हिस्सा है इसको हम फ्रंट की तरफ, आगे की तरफ करके फिर इसमें ऐसे लगाएंगे। फिर इस नीडल को अच्छे से ये देखिए ऐसे पकड़ के कटर से ऐसे से अच्छे से इसको ऊपर की तरफ थोड़ा हल्का सा जोर लगा के कर लेंगे, ठीक है, ऊपर कर लेंगे और फिर इस पेच को टाइट कर देंगे अच्छे से। हम तो दीवाने हुए यार।
ये देखिए हमारा पेज टाइट हो गया, ठीक है। अब ऐसे ही दूसरी नीडल लगाएंगे। इसमें भी आपको ध्यान रखना है जो प्लेन वाला हिस्सा है, ठीक है, नीडल का जो प्लेन वाला हिस्सा है इसको आपको बैक साइड में रखना है पीछे की तरफ, और जो गड्ढे वाला हिस्सा है नीडल में इसको आपको फ्रंट की तरफ रखना है। ऐसे करके फिर इसको यहाँ ऐसे लगा लेना है। ये देखिए ये ऊपर कर लेंगे, हल्का सा जोर लगा के इसको ऊपर कर लेंगे, थोड़ा इससे करते हैं, हाथ से पकड़ना नहीं बनता है ना, चला गया ऊपर। अब फिर इसको टाइट कर लेंगे पेज को अच्छी तरह से। ये देखिए ये हो गया है अच्छी तरह से टाइट। तो आप समझ गए कि जो overlock machine होती है डबल नीडल वाली, इसकी सुई चेंज कैसे करते हैं और सुई लगानी होती है तो कैसे लगाते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिएगा। और ये वीडियो उनके पास ज़रूर शेयर कीजिएगा जो सिलाई करते हैं, सिलाई सीखते हैं या फिर Silai Machine रिपेयर।